हेलो दोस्तों, आ, मेरा नाम है PIYush RAI और आप देख रहे हैं QuestionHour Bharat. आ, आज हो सकता है कि ये episode 3 भी हो, episode 3 की तरह इसको काउंट कर लेते हैं, क्योंकि मैंने आ, जो मेरे सीक्वेंस था कि मैं एक सीरीज़ लेके आऊँगा जिसमें आयत बाई आयत आपको जो समाज में जो मिथक्स हैं, जो भ्रम फैलाए गए हैं कि हमारा तो बहुत you know peace loving, social, secular, humanity, हर वो भ्रम आपको एक जवाब के साथ काउंटर किया जाता है जब भी आप सवाल उठाते हैं कि ये कुछ लोगों का किया जा रहा है। पहली चीज़, हमें तो पीस सिखाई जाती है, गंगा जमुनी तहजीब है हमारी, हमारे quran में लिखा ही नहीं है, हम ये फॉलो करते ही नहीं हैं, और ये जब कुछ लोग कर रहे हैं तो पूरी कम्युनिटी को टारगेट ना किया जाए। तो मेरे इस पूरी सीरीज का सार एक ही है कि जब कुछ लोगों से लेके पूरी कम्युनिटी तक जब सबका सोर्स एक किताब है और एक मजहब है, तो सवाल कुछ लोगों का कैसे हो गया? तब तो पूरी कम्युनिटी की बात आ गई। सबके प्रिंसिपल्स, कैरेक्टर पे डाउट उठने चाहिए, सबके सोर्स पे डाउट उठने चाहिए। तो उन्हीं सोर्सेज को लेकर आया हूँ कि हर बारे में इनकी किताब क्या कहती है और अगर उस पर वो चलना चाहते हैं तो रिजल्ट क्या आता है। तो आज हम episode 3 में बात करेंगे। और अगर आप नए हैं तो शेयर करिए, सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा, और लाइक तब करिएगा जब आपको वीडियो अच्छी लगे, और अपना पॉइंट ऑफ व्यू कमेंट में जरूर बताइएगा। आज हम लोग आए हैं सूरा 2 आयत 221, और ये आयत और सूरा क्या कहती है, ये tanishq के ऐड पे सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क लगाती है कि हिंदुओं को जितनी आपत्ति हुई उससे कई गुना ज़्यादा मुसलमानों को आपत्ति होनी चाहिए थी, क्योंकि उन्हीं का छोटी छोटी बात पे इस्लाम मजहब खतरे में आ जाता है ना। क्योंकि एक टीचर ने कैरिकेचर दिखा दिया था तो खतरे में आ गया था। इतना कमज़ोर है इनका मजहब कि एक कैरिकेचर में किसी की ज़िंदगी बर्बाद कर सकते हैं हम लोग, उसको ज़िंदगी से ख़त्म कर सकते हैं एक कैरिकेचर दिखा देने से। तो मैं आपके सामने रीड कर रहा हूँ, साइड में आएगा, आप इंग्लिश या अरबी अगर आपको पता है तो आप समझ सकते हैं, नहीं समझ में आ रहा है तो इंग्लिश में पढ़ के मैं हिंदी में ट्रांसलेट करूँगा या आपको समझाऊंगा ये बात क्या है। तो यहाँ क्या लिखा है, उस शादी का आप एग्जाम्पल रखिएगा कि मुसलमान फैमिली में हिंदू लड़की, tanishq वाला ऐड पूरा दिमाग में रखिएगा। एंड do not marry अल मुशरिकत आइडियोलेट्रेसेस, आइडियोलेट्रेसेस अजीब शब्द है, टिल मतलब ब्रैकेट में लिखा हुआ है अल मुशरिकत का मतलब लिखा हुआ है, मतलब कि जो मूर्ति पूजक हैं आप उनसे शादी मत करिए जब तक वो बिलीव नहीं कर लेते। वर्शिप अल्लाह अलोन ब्रैकेट में लिखा है, अगर आपको आप वर्टिकल फोन करके देख रहे हैं तो हॉरिजॉन्टल कर लीजिए, पूरा क्लियर समझ में आ जाएगा, मैंने मार्क भी किया हुआ है। Till they believe worship Allah alone, जब तक वो सिर्फ अल्लाह में ईमान ना लाएं, यकीन ना करें, कन्वर्ट ना हो जाए इन शॉर्ट, तब तक आप शादी मत करिए किसी भी लड़की से जो मूर्ति पूजक है। And indeed a slave woman who believes is better than a free मुशरिकात आइडोलेटर्स। मतलब अगर आपकी कोई गुलाम है, कोई स्लेव है, कोई लौंडिया है, लौंडिया शब्द इनका ही है, हमारा नहीं है, मतलब INDIA का वर्ड नहीं है, अरबी शब्द ही है लौंडिया, जिसमें लौंडिया मतलब स्लेव वुमेन्स को लौंडिया कहते हैं, स्लेव। तो वो ज़्यादा अच्छी है ना कि किसी फ्री मूर्ति पूजक से। Even though she pleases you, उस वक्त भी कि जब आपको अच्छी लग रही तब भी। और अब डॉटर की बात आ रही है, and give not your daughter in marriage to your to al मुशरिकन till they believe in Allah alone. इसमें भी सेम चीज़ नीचे आ गई है। लड़की अगर आपकी शादी, अगर कोई नॉन मुस्लिम लड़की शादी कर रही है तो उसके लिए भी सेम कंडीशन है कि उसको कन्वर्ट होना पड़ेगा। नॉन मुस्लिम लड़के से अगर आप अपनी बेटी दे रहे हैं, उससे शादी करवा रहे हैं, तो उसके लिए भी कंडीशन ये है कि उसको लिखा हुआ है कि till they believe in Allah alone and barely believing slave is better than a free मुशरिक idolater even though he pleases you. अगर वो आपको अच्छा लगे उसके बावजूद एक स्लेव कई गुना अच्छा है एक मूर्ति पूजक से। Those अल मुशरिकिन इनवाइट you to fire, इस कंडीशन में वो लोग आपको अब आपकी नर्क में, नर्क में क्या बोलते हैं, हेल फायर जो इनके यहाँ ना इंग्लिश में बोला जाता है, इनको आपको जहन्नुम में ले जाएंगे। But Allah invites you to paradise and forgiveness by his leave and makes his ayat proofs evidence verses lesson signs revelation etcetera. मतलब जो आयतें हैं इनकी ये प्रूफ हैं, एविडेंस हैं, वर्सेस हैं, लेसन्स हैं, साइंस हैं, रेवलेशंस हैं etcetera. Clear to mankind that they may remember. तो इस आयत के हिसाब से एक संक्षिप्त में फिर बता देता हूँ मैं बार बार, अगर आपको कभी कभी समझ में नहीं आता है, हिंदुओं में ये प्रॉब्लम है कि आप जल्दी इसी को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, करे ऐसा है क्या, वो वो तो हमें बहुत समय से कुछ और बोल के बेवकूफ़ बना रहा है और तुम अचानक से कुछ और लेके आ जाओ, हम कैसे मान लें। तो मैंने कोट किया है, उसी किताब को कोट किया जिसको ये लोग चाट चाट के बचपन से बड़े होते हैं और कुछ कहीं और चले जाते हैं ना, आजकल केरला से बहुत, खैर तो यही वो सोर्स है। सोचते हैं ना कि सोर्स क्या है, मैनिपुलेशन का, ब्रेन वॉश का, यही है। खैर तो यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर आप मूर्ति पूजक लड़की से शादी कर रहे हैं, करवा रहे हैं अपने घर से किसी के भी मूर्ति पूजक लड़की को इनवाइट कर रहे हैं, तो तब तक मत करिए जब तक वो अल्लाह अलोन, सिर्फ अल्लाह में बिलीव ना कर ले, अल्लाह को मानने ना लग जाए, कन्वर्ट ना हो जाए। उससे अच्छा तो कोई नौकर, कोई लौंडिया, कोई स्लेव, गुलाम, वो बेटर है ना कि किसी आज़ाद मूर्ति पूजक से। वही कंडीशन लड़के के साथ भी कि आप अपनी बेटी तब तक मत दीजिए जब तक वो कन्वर्ट ना हो जाए, लड़का सिर्फ अल्लाह को ना मानने लग जाए। उससे अच्छा तो कोई नौकर, स्लेव है ना कि फ्री मूर्ति पूजक। ठीक है, अगर आप ऐसा करते हैं तो आप जहन्नुम में जाएंगे, जहन्नुम की आग में जलेंगे, और अल्लाह आपको स्वर्ग में ले जाना चाहता है, तो क्यों आप ऐसा करेंगे भाई? ठीक, तो इस पर मुसलमानों का ऑब्जेक्शन होना चाहिए था कि नहीं? इसीलिए सारे लव जिहाद के केसेस में आप सिर्फ ये देखेंगे कि लव जिहाद की बात कर रहा हूँ, फ़र्क होता है एक हिंदू मुस्लिम की शादी में और लव जिहाद में फ़र्क होता है। उस पर हम लोग लाइव आ जाएंगे तो उस पर बात कर लेंगे, बहुत लोगों के सवाल जवाब भी होते हैं तो लाइव में बात करेंगे उसके ऊपर, आज रात में लाइव आते हैं। खैर, मोस्टली लव जिहाद के केस में क्या होता है, लड़का लड़की प्यार करते हैं, लड़का अपनी आइडेंटिटी छुपाता है, लड़की प्यार में फंस जाती है। जब शादी का टाइम आता है तो लड़का कहता है कन्वर्ट हो जाओ तभी कर सकते हैं, क्योंकि quran इस्लाम यही कहता है। ठीक, लड़की कहती है, लड़की शौक, मैं कैसे कन्वर्ट हो जाऊं भाई, तुमने तुम तो अभी, अभी पाँच मिनट पहले तो हिंदू थे, अब कन्वर्ट करने की बात कर रहे हो। अब रिजल्ट क्या होता है, उसका गला कट जाता है। एक वीडियो भी मैंने दिखाई थी, लड़की को पार्क में ले आके गला काटने वाला था वो, बहुत गंदे गंदे यहाँ पे धारदार निशान थे। और गला ही क्यों कटता है? आईसिस से लेके एक आम छोटे लेवल का लव जिहाद करने वाला छोटा जिहादी भी गला ही क्यों काटता है? कहाँ है वो सोर्स, वो कौन सा सोर्स है? वो शायद मैंने बताया था आपको, यहाँ वो सोर्स भी दिख जाएगा, साफ साफ लिखा हुआ है कि जिहाद करना है, गला काटना है, आपको दिख जाएगा साइड में, उस आयत, उस सूरा, सब कुछ दिख जाएगा, वो पेज का फोटो दिख जाएगा। अब थोड़ी बुद्धि खुलेगी आपकी, इतने प्यार से कैसे समझाऊं। कुछ लोग अगर ये मुझे कहना, आरोप लगाना चाहते हैं कि मैं हेट स्प्रेड कर रहा हूँ, भाई मैं सच्चाई बता रहा हूँ, जो लिखा है बस उसको रीड कर रहा हूँ। और अगर सच्चाई जानने से समाज में नफ़रत पैदा होती है तो ये सच्चाई आज से पचास साल सत्तर साल पहले जब आज़ादी हुई थी और कुछ मुसलमान यहाँ रह गए थे जिन्होंने आज़ादी की आज़ादी के वक्त नए देश की मांग की थी, यूपी बिहार वाले, और वही रह गए थे जिनको चले जाना चाहिए था वो रह गए थे, और आज देश तोड़ रहे हैं फिर से। तो हमें अगर पता होता ये इनका पूरा सच, अगर नफ़रत तभी पैदा हो जाती तो शायद यहाँ एक भी बचता नहीं, नहीं बचता। और अगर कुछ बचते तो वो ठीक ठाक वाले बचते, जैसे कलाम साहब हैं वगैरह वगैरह। तो अगर सच्चाई जानने से समाज में नफ़रत पैदा होती है आपके प्रति, सो बी it. ये आपकी गलती है कि आप ऐसी चीज़ों में मान्यता रखते हैं, समाज की गलती नहीं कि वो जानने के बाद आपसे नफ़रत करने लग जाए। खैर, इस एपिसोड में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, अगले एपिसोड में। फिलहाल लाइव के लिए रात में तो मिल ही रहे हैं, तो रात में बात करते हैं। किसी को इस वीडियो से आपत्ति, सवाल जवाब कुछ भी है तो रात को बात कर लेना लाइव में, वरना इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर आईडीज़ दी हुई हैं, वहाँ भी आप बात कर सकते हैं, मैं रिप्लाई करता हूँ, बात करता हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।